अब देखने के लिए कितना मजबूत है और कहां पर इसमें कमजूरी अभी भी भी बाकी है यह एक बहुत modernized aircraft carrier है मगर इसकी testing आप देख सकते हैं एक इसको किस प्रगार से test किया गया है आप देख सकते हैं एक shock मतलब एक बहुत heavy explosive के माधियम से इसे test किया गया और इस explosive के माधियम से 3.9 magnitude का एक भुकंप भी generate हुआ है अब 6 महिने के लिए से बेजा जाएगा टेस्टिंग के लिए कि कहां पर कौन सा जो पार्ट था वो वीक था अगर कोई पार्ट बीक होगा या कोई बहुत ही जादा कमजोर होगा तो कहीं न कहीं उसे next जो बनाया जाएगा create किया जाएगा उसमें update की जाएगी और ये test पूरा मदे नजर रखते हुए किया गया है धाकि जो marine life है उसे कहीं भी नुकसान ना पहुंचे ये बात US Navy के द्वारा साजा की गई है उमीद करूंगा ये वीडियो आपको अच्छी लगे होगी thank you so much मेरा नामे चेतन और इस